कल्यानपूर से अफर्त आदिवासी लड़की को सुरक्षित परजनों को सौपने पर 14 बेयड कॉलेज की ब्याख्याता सफपुर्व जिला परिशद शोभा कुजूर ने पिपरवार पुलिश टीम को शम्मानित किया टीम में सामिल पुर्व थानाप्रभारी नितेश कुमार दूबे केस के आयो एसाई कमले स्तिर्की और महिला कॉंस्टेबल जोसिता मिंग और अप्राजिता मध्यू को बुक्के और पौधा दे कर समानित किया गया इस उसर पर उपस्थित लोगों ने पुर्व थानाप्रभारी नितेश कुमार दूबे को बिदाई भी दी वहीं कार्यवाहक थानाप्रभारी सर्किल इंस्पेक्टर मनोहर करमाली का स्वागत किया मैं आपको बता दू कि कुछ वर्षपूर मंडेर के एक आरोपी ने कल्यानपूर की एक आदिवासी की सोरी को दिल्ली में बेच दिया था वहां उससे जवरन घर का काम कराया जाता था बीते कोरोना काल में सूचना मिलने पर पिपरवार पुलिस ने दिल्ली जाकर उसे वापस लाया था इस मौके पर संतोस राम अब्दुल कुदूस राजेंदर परसाज चंदरवंसी समेत कई लोगों ने भी थाना परभारी को सम्मानित किया इस मौका कर आफी को सम्मान आफे ट्यान परेवार परसाजीं सम्मान अब्दूस को सम्मान आफे लाए जाएंस अब्दूस को सम्मान आफे लार। कर दो कर नामों से इतने खुस असंतु सक्रिप्त थी इनकी विदाई को सुन करके इसे रहा नहीं गया और आकर के हम लोग को भी इंफॉर्म करते हैं कि नहीं चलना है उस्के वांषल मतने फिल्जेगे वाधिखत था इनके विवहार से इनके बैँके आंडों से यूमैं को दिया है जिस परकार लोग किसी दी समस्या का समधा नहीं डिया है उसको में काभे तारीत है और आजका युकार्जक्रम इस निमित ही था पिताएं के घर में जाने की नाम करें थाना प्रभारी की परवार प्री नितेस्ट दुबेजी का ट्रांसफर सुनकर मैं काफी हत्प्रत रह गई क्योंकि इनके कार्य सहली से मैं काफी प्रभावी थी और इन्होंने जो अपने कार्य कार्य में इतने अच्छे कार्य किये और जिसके कारण मैं हजारी बाग से चलकर आज पिपरवार ठाना पहुंची हूं इनको समानित करने के लिए और मैं यहां के ठानप्रभारी और इंस्पेक्टर एसाई और जसिंता दिवी इन लोगों को वास्तों में ये रक्षा बंधन के हर्दार हैं मैंने इनको रक्षा सुत्र बांद कर लोगों की रक्षा इन्होंने की है और एक बहन को लोगडॉन के समय में दिली से लेकर यहां सुरक्षित पहुंचाया है मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करती है